आप देख रहे हैं khiladi no. 1। वाकई में एक छोटे से ब्रेक के बाद हम वापस आए हैं। हमारे जानकार आगे ट्रेड्स देंगे, लेकिन नतीजों का सीजन है और DB Corp के नतीजे आ चुके हैं, जहां पर हमने देखा है पहले तिमाही अच्छी तिमाही रही है, मुनाफे में 50% का इजाफा, आय 6% बढ़ी, मार्जिन्स देखिए 21% के मार्जिन्स 28% पर आए, यानी कि 700 बेसिस पॉइंट का इजाफा रहा। एडवर्टाइजिंग रेवेन्यू में बढ़त देखने को मिली है, उसकी मदद काफी मिली है। हमारे साथ का कंपनी के प्रमोटर और Director Girish Agarwal जुड़ गए हैं। गिरीश जी, स्वागत है आपका। ये Q1 I think clear reflection है कि इलेक्शन सीजन में कितनी एडवर्टाइजिंग रेवेन्यू मीडिया कंपनियां कमा लेती हैं।
धन्यवाद।
अगर उस पर ज्यादा उल्लेख करें, क्योंकि I am guessing उसी ने ड्राइव किया है इस क्वार्टर को।
देखिए, ये Q1 नहीं है, अगर आप मेरे पिछले 11 क्वार्टर देखें तो company has been showing the growth in last 11 quarters just like this. और आपका कहना कुछ हद तक सही है कि इलेक्शन की वजह से ओवरऑल मार्केट में, तो मैं आपको थोड़ा सा करेक्ट करना चाहूंगा। आपने जो बोला कि मीडिया कंपनी कमा लेती है इलेक्शन की वजह से, तो वो पॉलिटिकल पार्टीज पेमेंट नहीं कर रही है हमको। हमारे को हो रहा है एडवांटेज कि जो पॉलिटिकल पार्टीज मार्केट में कंज्यूमर को, वोटर्स को लुभाने के लिए जो एडवांटेज देते हैं, उससे उस कंज्यूमर की डिस्पोजेबल इनकम बढ़ती है।
हम्म।
तो वो जाके गाड़ियां खरीदता है, स्कूटर खरीदता है, मकान खरीदता है, ज्वेलरी खरीदता है, और ये सारी कंपनियां उसके लिए एडवर्टाइज करती हैं। तो it is not that any political party is favouring any media house, it is that these political parties are increasing the money flow in the market, all governments, and that advantage come to us.
Okay, so will this advantage stay for the rest of the year? क्योंकि इस बारी 8% की एडवर्टाइजिंग रेवेन्यू ग्रोथ देखने को मिली है, आ, क्या ये बरकरार रह पाएगी?
मुझे लगता है ये जो बजट 23 तारीख को आएगा उसमें सरकार पूरा प्रयास करेगी कि बजट से थोड़ा सा देश में कंजम्पशन का माहौल और बने, क्योंकि हम पिछले कुछ सालों से सुन ही रहे हैं कि रूरल कंजम्पशन डाउन है, तो सरकार के लिए बहुत जरूरी है कि rural consumption, semi urban consumption को बढ़ाया जाए, और I think सरकार उसके लिए प्रयास करेगी, तो उसका एडवांटेज सारी कंपनीज को मिलेगा और उसकी एडवर्टाइजिंग बढ़ेगी तो मीडिया को भी एडवांटेज मिलेगा।
इस समय आपको फीलर्स क्या मिल रहे हैं, खासतौर से जब आप एफएमसीजी क्लाइंट से बात करते होंगे जो शायद आपके आ, आ, मीडिया आपके मंच से आ, अपने ग्राहकों को त, तक पहुंचना चाहे, क्योंकि अब तक जो भी अपडेट्स आए हैं आ, या आज एशियन पेंट की बात करें, उन्होंने कहा रूरल डिमांड में पिकअप देखने को मिला है, स्पेशली जून ऑनवर्ड्स। क्या ये एक बड़ा स्पेंड देखने को मिल सकता है एफएमसीजी कंपनियों की तरफ से इस बारी, या टू व्हीलर कंपनियों की तरफ से?
मुझे मुझे लगता है एफएमसीजी से ज्यादा हम लोग कंसर्न है two wheeler, real estate, education. क्योंकि मेरी टोटल रेवेन्यू का सिर्फ चार परसेंट एफएमसीजी से आता है, तो मेरे लिए बहुत क्रिटिकल नहीं है। लेकिन automobile, real estate, jewellery, education, ये मेरे लिए इंपॉर्टेंट है। और इन सब कैटेगरीज में थोड़ा सा मुझे लगता है कि माहौल बन रहा है और ये बजट पे सब नजर लगाए हुए हैं और बजट उनके मनमाफिक हुआ तो एक बहुत बड़ा एडवांटेज पूरे देश को मिलेगा और हमको ही मिलेगा।
जी आ, मैं आपके मार्जिन्स पर आना चाहूंगी क्योंकि इस बार भी मार्जिन्स में एक एक्सपोनेंशियल ग्रोथ देखने को मिली है। ट्वेंटी वन परसेंट के मार्जिन्स आप अट्ठाईस परसेंट पर लाए हैं, तो पहले तो क्या ये सस्टेनेबल है और क्या ये न्यूज़प्रिंट की कीमतों में जो कमी देखी गई उसी का फायदा है या फिर कोई और फैक्टर भी है गिरीश जी?
दोनों फायदे हैं, न्यूज़प्रिंट की कमी हुई और एडवर्टाइजिंग में ग्रोथ हुआ, तो इसलिए ये मार्जिन बने हैं। और आगे चल के भी अगर ये दोनों फैक्टर कंटिन्यू रहते हैं, क्योंकि न्यूज़प्रिंट कमोडिटी है, ऊपर नीचे होता रहता है, मेरे कंट्रोल में किसी और के कंट्रोल में नहीं है। लेकिन अभी जो लग रहा है कि अगले दो तीन क्वार्टर तक न्यूज़प्रिंट में कोई बहुत ज्यादा बढ़ोतरी दिख नहीं रही, दो चार परसेंट की बढ़ोतरी हो सकती है तो, लेकिन कोई बहुत गजब की बढ़ोतरी नहीं दिख रही है। तो मुझे लगता है ये जो मार्जिन है ये आगे चल के भी कंटिन्यू होने चाहिए।
ये बताइएगा सर्कुलेशन में कुछ पिकअप के आसार बनेंगे क्या गिरीश जी आगे, क्योंकि मेरे पास जो नंबर है वहां पर हल्का सा दबाव या फ्लैटिश आप कह सकते हैं, आ, तो इसे इम्प्रूव कैसे करेंगे आप?
करेक्ट। पिछले तीन साल से न्यूज़प्रिंट की प्राइसेस इतनी ज्यादा थी कि हम लोग सर्कुलेशन की तरफ फोकस नहीं कर रहे थे।
हम्म।
अब मुझे लगता है भास्कर ही नहीं बाकी हिंदुस्तान के सारे अखबार ये प्रयास करेंगे कि चूंकि न्यूज़प्रिंट प्राइसेस कम है कि सर्कुलेशन में बढ़ोतरी हो, और हम लोग भी काफी प्रयास कर रहे हैं और हमें उम्मीद है कि इस साल सर्कुलेशन में ग्रोथ आनी चाहिए।
टारगेट लेकर आप चल रहे हैं क्या सर्कुलेशन के लिए?
हाँ जी, बहुत सारे प्रयास कर रहे हैं हम लोग, रीडर्स स्कीम लगा रहे हैं, सर्वेस कर रहे हैं, तो काफी वर्किंग कर रहे हैं, तो उसका एडवांटेज मिलेगा, बिल्कुल मिलेगा।
आ, ये बताइए डिजिटल डीबी ग्रुप के लिए किस तरह से परफॉर्म कर रहा है, आ, कितना कमाई का हिस्सा आगे यहाँ पर आएगा? क्या आप you know कई सारे डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पर आप जाएं तो अगर आपको कोई अच्छा आर्टिकल लगे तो वहां पर एक पेवॉल आ जाती है, क्या कुछ वैसे प्रयास होंगे, क्या वहां से भी एक रेवेन्यू स्ट्रीम उभर कर आएगी?
देखिए, अभी हमारा डिजिटल में एक ही फोकस है कि कंज्यूमर हमें ज्यादा से ज्यादा पढ़े और ज्यादा से ज्यादा लोग हमको पढ़े।
हम्म।
आज की तारीख में तकरीबन एक करोड़ अस्सी लाख लोग हमारे साथ डिजिटल पे मंथली आते हैं, हमारा जो ऐप है उसके ऊपर, और लगभग लगभग बारह से चौदह मिनट हमको देते हैं। तो हमारे लिए ये बहुत बड़ा अचीवमेंट है और हमारे को टारगेट ये है कि ये एक करोड़ अस्सी लाख है, ये नंबर तीन करोड़ तक पहुंचे।
हम्म।
और मोनेटाइजेशन की बात है वो आगे एक बार नंबर आ जाएगा, फिर तब डिसाइड करेंगे कैसे करना मोनेटाइज।
इन आंकड़ों में रेडियो प्लेटफॉर्म का कितना योगदान है गिरीश जी?
रेडियो में इस बार छह परसेंट की ग्रोथ है और चौंतीस परसेंट का उनका एबिडा मार्जिन है, तेरह परसेंट का रेडियो का एबिडा है हमारा।
हम्म।
तो ओवरऑल में देखिए प्रिंट जो है आज की तारीख में 92 परसेंट के आसपास है, चार पाँच परसेंट पे हमारा रेडियो है और डिजिटल तो अभी सिंगल डिजिट पे खड़ा हुआ है।
जी। हम्म। तो जब आपके पास एडवर्टाइजिंग रेवेन्यू आता है फिर ये लार्जली I am assuming फिर प्रिंट की तरफ ही ज्यादा लोग पुश कर रहे हैं।
बिल्कुल, प्रिंट में बहुत बहुत ग्रोथ है, अच्छी खासी ग्रोथ है। और खास करके जो आपने देखा ना पिछले तीन चार साल में जो एक क्रेडिबिलिटी का माहौल बना, तो उसमें प्रिंट को बहुत एडवांटेज मिला। क्योंकि क्या हुआ, बाकी अन्य जो माध्यम है, सोशल मीडिया या और दूसरे भी जो माध्यम है, उस पर क्रेडिबिलिटी का बहुत इशू आ गया। तो लोगों को डर लगने लगा कि हम जो सुन रहे हैं, देख रहे हैं, वो भरोसे वाली चीज है कि नहीं है।
हम्म।
इसलिए पढ़ने की तरफ रुझान बढ़ गया कि पढ़ के भरोसा हो जाता है कि हमने खुद पढ़ा है।
सर्कल ऑफ लाइफ है। पहले रील्स पर लोग भरोसा कर रहे थे, आजकल अखबारों पर भरोसा कर रहे हैं, लेकिन आइदर वेज वो मीडिया जगत के लिए अच्छा है और ऑफ कोर्स आपकी कंपनी के लिए भी। बहुत बहुत शुक्रिया गिरीश जी हमारे लिए समय निकालने के लिए and good luck for the remaining F I twenty five.
Thank you very much.
तो स्टॉक आपके सामने करीब आधे परसेंट के गेंस पर, एडवर्टाइजिंग रेवेन्यू में अच्छी खासी बढ़त देखने को मिली है और मार्जिन में खासा सुधार नजर आया है, उसका फायदा दरअसल कंपनी के हाथ लगता हुआ इस तिमाही में। चलिए एक काम करते हैं, एक और ब्रेक लेंगे। ब्रेक के बाद पोर्टफोलियो आपकी स्क्रीन पर लेकर आएंगे हमारे जानकारों की तरफ से। एक एक ट्रेड आया है, क्या एक और ट्रेड इस समय जोड़ेंगे या नहीं, उस पर होगी बातचीत।